इंसान की समझ सिर्फ इतनी है कि अगर उसे जानवर कहो तो नाराज़ हो जाता है और शेर कहो तो खुश हो जाता है, जबकि शेर भी तो जानवर का ही नाम है। कहने का मतलब साफ है, हम हर वक्त, हर पल, हर लम्हा, हर कोने में खुशी ही तो तलाशते हैं। लेकिन एक राज की बात बताऊं, उस खुशी की चाबी आप ही की जेब में है। अगर आप एक मिनट के लिए खुश होना चाहते हो तो कोई अच्छा सा जोक सुन लो, और अगर आप एक घंटे के लिए खुश होना चाहते हैं तो एक प्यारी सी झपकी ले लो। अगर आप एक दिन खुश रहना चाहते हैं तो किसी पिकनिक पे चले जाओ, और एक हफ्ता खुश रहना चाहते हैं तो कोई वन वीक टूर प्लान कर लो। अगर आप एक महीना खुश रहना चाहते हैं तो कोई प्रॉपर्टी खरीद लीजिए, और अगर आप एक साल खुश रहना चाहते हैं तो शादी कर लो। ये तो हुई छोटी-छोटी टेम्परेरी खुशियाँ, लेकिन अगर आप परमानेंट और हमेशा खुश रहना चाहते हैं तो उसका केवल और केवल एक ही तरीका है, अपने काम से मोहब्बत कर लो। क्योंकि हम अपने दिन का सत्तर प्रतिशत हिस्सा अपने काम के साथ बिताते हैं और हम उसे ढंग से जी लेंगे तो फ्रस्ट्रेशन, डिप्रेशन, गुस्सा जैसी समस्या हमें कभी भी नहीं छू पाएगी। अगर हम अपने काम से खुश नहीं रहेंगे तो अपने ऑफिस की फ्रस्ट्रेशन अपने घर वालों पर उतारेंगे, फिर ना तो आप अपनी प्रोफेशनल लाइफ में खुश रह पाएंगे और ना ही अपनी पर्सनल लाइफ में खुश रह पाएंगे। इसलिए अपने काम से प्यार ज़रूर करें। क्यों? क्योंकि कामयाब इंसान खुश रहे ना रहे, लेकिन खुश रहने वाला इंसान कामयाब ज़रूर होता है। इस मंत्र को अगर आपने अपने जीवन में उतार लिया तो यकीन मानिए लोग आपसे ये ज़रूर कहेंगे कि उदासियों की वजह तो बहुत है ज़िंदगी में, लेकिन खुश रहने का मज़ा आप ही के साथ है। तो खुश रहने के लिए फटाफट से सब्सक्राइब कर लें। बाय बाय दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।